Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, बिहार स्टेट के first round counselling का result आ चुका है। कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई रही है। कट ऑफ हाई रहने के कारण ये है कि बिहार में एक तो सीट कम है, दूसरा कारण ये है कि जिन कैंडिडेट ने ऑल इंडिया में अप्लाई किया था उन्होंने बिहार स्टेट में भी अप्लाई किया है, जो बिहार स्टेट के रहने वाले हैं। तो क्योंकि जो first round है वो एग्जिट राउंड है, इस कारण से ये कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा रही है। लेकिन इसमें से काफ़ी बच्चे ऑल इंडिया की सीट ज्वाइन करेंगे तो सेकंड राउंड और मॉपअप राउंड में कट ऑफ कम जाने की संभावना है। इतनी ज़्यादा कट ऑफ रहने की संभावना नहीं है। ये first round की कट ऑफ ही ज़्यादा रही है। राजस्थान के बाद में ये सेकंड स्टेट है जिसमें इतनी ज़्यादा कट ऑफ रही है। इसके बाद में हरियाणा और यूपी की ज़्यादा कट ऑफ रही है। बाकी स्टेटों की कट ऑफ है वो काफ़ी कम रही है। लेकिन राजस्थान की टॉप रहने के बाद सेकंड नंबर पर बिहार की ही इतनी ज़्यादा कट ऑफ रही है first round की। लेकिन सेकंड राउंड और मॉपअप राउंड में इनमें काफ़ी गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट इसमें ऑल इंडिया में ज्वाइन कर लेंगे। तो अभी हम बात करते हैं इसकी category wise cutoff की। तो सबसे पहले गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें तो जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ रही है वो 625 रही है, बीसी कैटेगरी की 611 कट ऑफ रही है, ईडब्ल्यूएस की 605 रही है, ईबीसी की 593 रही है, एससी की 469 और एसटी की 520 कट ऑफ रही है। इसमें अभी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के एमबीबीएस की बात करें हम तो कटिहार मेडिकल कॉलेज की 561, जो माता गुजरी किशनगंज में है 539, इसके बाद एनएमसी सासाराम में है उसकी कट ऑफ 503 रही है, लॉर्ड बुद्धा की कट ऑफ 481 रही है, मधुबनी की 471 रही है और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की पटना में है उसकी cut off 465 marks cut off रही है first round की। तो ये एमबीबीएस के first round की कट ऑफ थी। बाकी इसकी कट ऑफ आप category wise cut off इसकी वेबसाइट पर visit करके इसमें देख सकते हैं कौन से कोर्स की, कौन सी कैटेगरी की, कौन से कोटा में कितनी कट ऑफ रही है। बाकी अपडेट मिलते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।